आज मेरे दोनों बच्चे जल्दी उठ के नहा लिए हैं।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। ये दोपहर का टाइम है और बहुत सारे बर्तन हो गए थे खाना खाने के बाद, बनाने के बाद। बीच बीच में मैं कुछ बर्तन धुलती भी रहती थी, लेकिन इस दिन मैंने नहीं धुले थे, तो मैंने सोचा कि एक साथ धुल लेती हूँ। आज थोड़ा सा टाइम कम था, तो बस यहाँ पर मैं बर्तन धुल रही हूँ। सारे बर्तन को अच्छे से मांजा पहले, फिर उनको वॉश कर रही हूँ। और यही स्पीड है मेरी, नॉर्मल स्पीड से मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, कोई फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया है। तो दोपहर में मैं बर्तन धुल लेती हूँ, उसके बाद ही मेरे और भी जो काम रहते हैं तभी मैं करती हूँ। थोड़ा रेस्ट करना या फिर कुछ और काम निकाल लेना, बच्चों को थोड़ा बहुत बुक्स वगैरह देख लेती हूँ, पढ़ाना होता है तो पढ़ा लेती हूँ, नहीं तो उनका भी मन नहीं होता है, छुट्टियाँ चल रही हैं तो बस उनके साथ में कुछ गेम्स खेल लेती हूँ। कभी-कभी मैं आप दिखाती हूँ आप लोगों के साथ में मैं कि मैं क्या कर रही हूँ, कैसे बच्चों के साथ में समय बिता रही हूँ। कभी-कभी क्या होता है कि मैं ऑफ कैमरा ही सारी चीज़ें करती हूँ, क्योंकि बच्चे भी फिर कैमरे पे ही ध्यान देते हैं, फिर ना ही वो बुक्स पे अपने ध्यान देते हैं, ना ही किसी काम पे, ना ही किसी गेम्स पे। तो थोड़ा सा उनके साथ में ऐसा रहता है। और थोड़ी देर के लिए मैं उन्हें रेस्ट करने के लिए सुलाने की कोशिश भी करती हूँ, क्योंकि सो जाएंगे ना तो फिर सही रहता है, नहीं तो फिर शाम होते हुए इतना थक जाते हैं कि शाम को उनको नींद आने लगती है, फिर रात तो गई, बची ही नहीं। साथ ही साथ कुछ कपड़े वॉशिंग मशीन में भी लगा दिए थे धुलने के लिए, तो वो भी धुल गए हैं। तो मैं यहाँ पर कपड़े डालने आई हूँ। और गाइस बहुत धूप है, इस धूप से निजात पाने के लिए मैं क्या ही करूँ मैं बता नहीं सकती हूँ। इतनी गर्मी हो रखी है, बीच में तो ऐसा लग रहा था कि मौसम बार बार मतलब हिचकोले ले रहा था, एकदम ठंडी एकदम गर्मी, कभी कुछ कभी कुछ। पर अभी जो गर्मी है ना वो सातवें आसमान पे चढ़ गई है, तो चढ़ेगी भी क्यों नहीं। जून आने वाला है, मई कब निकल गई पता नहीं चला। मई तो छोड़ो, 2023 में इतने महीने कैसे निकल गए यही नहीं पता चला। तो साथ ही साथ इसको मैं बोल के आई थी कि तुम मत आना, धूप बहुत है, लेकिन इसको आना ही है, लास्ट लास्ट तक आ ही गया। बिल्कुल मन नहीं करता है कोई भी काम करने का, किसी भी काम को मतलब बिल्कुल भी दिल नहीं करता है। तो आ, मन की ना सुने, मन की सुनेंगे तो आप बहुत सारी चीज़ें खो देंगे, क्योंकि मन तो एकदम चंचल है, कभी यहाँ कभी वहाँ। तो इसलिए मन की ना सुने, अपने आ, काम पे ध्यान दें। धीरे धीरे सही, मैं ये नहीं कहूँगी कि एकदम से आप सारा काम एक दिन लेके बैठ जाओ। तो ये जो क्लिप है ये अभी कपड़े फैला कर आई उसके बाद की ही है। कुछ मिर्ची लेकर आए थे मेरे हस्बैंड को अचार, मिर्ची का अचार और आम का अचार, गाजर का अचार बहुत अच्छा लगता है। और मैं अपनी बताऊँ, मैं किसी भी अचार की शौकीन नहीं हूँ। तो ये लेकर आए हैं, अब ये भी करना है, नहीं तो ख़राब हो जाएंगी। तो मैंने सोचा था कि हाफ़ की मैं अचार बनाकर डाल दूँगी जो इंस्टेंट जल्दी बन जाता है, और एक इंस्टेंट जो फ्राई मिर्ची होती है वो बना लूँगी।
लेकिन फिर हुआ क्या है वो मैं अभी आगे बताऊंगी। ये तो मैंने धूप लगाने के लिए काट के नमक मिर्ची मिला के रख दी। और गाइस के बाद मेरे हाथों में ऐसी मिर्च लगी है कि मैं क्या ही बताऊं, ये मिर्ची बहुत ज़्यादा तीखी है। फिर इनका बीज जो नीचे रह गया था मैंने उनको हटा दिया, बाकी का जो मिर्च है उसका अचार डाला था और जो बची हुई थी उसको भी फिर बाद में मैंने काट के डाल दिया, क्योंकि मुझे लगा कि तीखी है तो फिर नहीं यूज़ करते हैं। रात के खाने में आज कढ़ी बनाई है, ये कढ़ी, अचार, पापड़ और रोटी। चावल भी बनाए थे लेकिन इनको नहीं दिए थे क्योंकि ये नहीं खाते हैं चावल वगैरह, पसंद कम है इनको। फिर उसके बाद ये नेक्स्ट डे वीडियो क्लिप है, क्योंकि रात को खाना खाने के बाद फिर मेरी हिम्मत ही नहीं हुई कि मैं कुछ शूट करूं। काम तो थे, बर्तन धुले, सफाई की, बच्चों को दूध दिया, उनके साथ में रात को पढ़ाई वगैरह थोड़ा बहुत कराया। आध्या को जो उसका समर वेकेशन में होमवर्क मिला हुआ है वो कंप्लीट कराती हूँ हम, मैं या मेरे हस्बैंड। तो फिर आ, वो सब कुछ नहीं कैप्चर किया, कहते हैं ना वो हिम्मत ही नहीं हुई, काम तो बहुत सारे रहते हैं हम लेडीज़ के पास। तो फिर मैंने सुबह ही मैंने इसे सूट किया है। आज मैं पोहा बना रही हूँ, क्वांटिटी में थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ, मुझे कहीं थोड़ा भेजना भी है इसलिए। और ये मूंगफली दाने पहले फ्राई करूँगी मैं, क्योंकि मूंगफली दाने के साथ में ही हम लोग खाते हैं। और एक चीज़ और है कि जो पोहा है ना उसको मैंने भिगो के पहले ही रख दिया था, अब बहुत दिन बाद में बना रही हूँ पोहा। तो चलिए रेसिपी थोड़ी सी देती हूँ, वैसे तो सभी को नॉर्मली बनानी आती होगी, मैं कैसे बनाती हूँ ये बताती हूँ। मैं पोहे को पहले थोड़ा सा छान के, अगर थोड़ा सा भी कुछ भी है उसमें चूरा वूरा सा, वो छान लेती हूँ। उसके बाद उससे धुल लेती हूँ। धुलने के बाद उसे भीगे हुए पोहे में थोड़ा सा मैं नमक, हल्दी और एक चम्मच चीनी डाल देती हूँ। भिगोने के लिए रख दूँगी, फूल जाएगा। उसके बाद कढ़ाई में सरसों का तेल गर्म होने के बाद मूंगफली के दाने निकाल लेंगे। उसके बाद जो भी आपको भूनना है पापड़ चिप्स वो भी भून लो। फिर उसके बाद मैं इसमें सरसों के दाने, हरी मिर्च का एक कट के, एक हरी मिर्च काट के डाल दी और उसके बाद ये भीगा हुआ जो पोहा था उसमें सब पड़ा हुआ था वो डाल दिया। मिक्स कर देंगे। एंड मैंने कॉर्नफ्लेक्स कॉर्नफ्लेक्स भुने थे वो भी उसमें डाल दिए, बहुत अच्छे लगते हैं, आप चिप्स भी भून सकते हो। तो बस ये हो गया हमारा नाश्ता तैयार और हम लोगों ने नाश्ता किया है।
आज मेरे दोनों बच्चे जल्दी उठ के नहा लिए हैं। ये देखो, ये रही आद्या, आज सुबह सुबह नहा ली मुझसे पहले ही। आज मुझे बाहर बाहर की जो छत थी उसमें भी झाड़ू लगानी थी, इसलिए ये देखो। एक कमेंट आया था कि दीदी आपका ड्रेसिंग बहुत, ड्रेसिंग का जो शीशा है वो गंदा रहता है, तो दोस्तों देखो मैंने साफ़ किया था, थोड़ा थोड़ा जो गंदा दिख रहा होगा ये ये क्या करता है, जीभ से चाट के आ जाता है और जब नीचे भर जाता है तो स्टूल रख के ऊपर चाट के आ जाता है। सच में ऐसा क्यों करते हो आप?
गंदी बात होती है।
ऐसे कैसे चाटते हो, कैसे चाटते हो ऐसे?
बिल्ली है बिल्ली।
ऐसे क्यों चाटते हो मुझे बता तो दो आप। किस किसका डांस देख रहे थे तुम?
उसका फ्लोरिना वाला नहीं वो हाँ ये बहुत अच्छी है बहुत डांसर है।
फ्लोरिना का? आज दच्चू देखो दच्चू बताएगा। दच्चू ओके। दच्चू तुम किसका डांस करते हो? फोरोलीना का? हमें तो बोलना भी नहीं आ रहा फोरोलीना जाने क्या नाम है।
फ्लोरीना फ्लो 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 बोलो फ्लो री ना।
फ्लोरीना। फ्लो री फ्लोरीना। हाँ आप तो बोल दिया मैंने। मेरी बेटी मुझे सिखा रही है पढ़ना। क्या है ये? ये किसने किया है? मेहंदी लगाई है तुमने। सारे गेट ये सब देखो कैसे गंदे किए हैं। जिसके घर बच्चे हैं ना छोटे, ये तो नॉर्मल हो गया है ये सब। कितना भी क्लीन करो, ये साफ़ भी नहीं होता है अब।
मैंने नहीं किया था
ये इन दोनों की शरारत रहती है। इसकी तो नहीं रहती, इसने कभी नहीं किया ये सब चीज़ें।
छोटी इसने पुताई पुताई कर दी।
छोटे भी भी नहीं किया, और छोटी तो थी, छोटी तो अभी है। ये ये करता है सारी उधम। चलो सबको जय श्री कृष्णा बोलो।
जय श्री कृष्णा।
अच्छा हर हर शंभू करो। हाँ बस बस।
हर हर
चलो चलो दोनों लोग ऊपर हाथ करके। हर हर शंभू, हर हर शंभू।
शंभू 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 शंभू।
हर हर चलो मैं जा बस करो, भगवान प्रसन्न हो गए। शंभू।
मैंने यूट्यूब में कुछ देखा है।
दचू अब मैं जा रही हूँ खाना बनाने, ठीक है? ये ला मेरा, ये तो मेरा।
रोटी
हाँ ये मेरा है। रोटी ले आऊँ? अभी बना रही हूँ।
बस नाश्ता करने के बाद फिर से वही आलस वाला दिन, आलस वाला समय हो गया था। ऐसा लग रहा था जाके सो जाऊँ, लेकिन फिर यही कहूँगी मन को इतना मत वो बनाओ कि आप काम कर ही ना पाओ। तो मैंने अपने मन को फिर से तसल्ली दी और मैं आई किचन, ऐसी गर्मी में किचन में फिर से बनाया मैंने ये कद्दू की सब्ज़ी। तो गाइस आपको ये दो दिन का व्लॉग देखने को मिल रहा है। अभी मैं यहाँ पे कद्दू की सब्ज़ी जो आगे जैसे मैंने कट की है और कैसे मैंने इसको छौंका है वो सब शूट किया था, बट बटन ऑन करना भूल गई थी <laughs> तो कुछ हुआ नहीं। ऐसी कुछ गलतियाँ हो जाती हैं मुझसे भी। तो मैंने इस कद्दू को छोंक दिया है, इसमें मेथी दाना डाला है मैंने, थोड़ा सा ज़ीरा भी डाला है और कलौंजी भी डाली है इसमें। अच्छा टेस्ट आता है डालना, कभी ना डाल पाओ तो कलौंजी तो फिर छोड़ देना, लेकिन मेथी दाना और जीरा ज़रूर डालना और पकने के लिए छोड़ना इसको। हरी धनिया मिर्ची सब चीज़ डाल डूल के। थोड़ी देर बाद आंधी आ गई। मैंने ये गद्दे आज सुबह ही धूप लगाने के लिए डाले थे। बीच बीच में मैं डाल देती हूँ, करीबन अब गर्मी में तो अभी महीने में एक बार डाल देती हूँ, सर्दियों में तो हफ्ते में एक बार डालती थी। मुझे ऐसा लगता था कि उनको गर्म करना चाहिए। तो अब आंधी सी आई है, आंधी हमारे यहाँ तूफ़ान को मतलब हम लोग आंधी बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हो पता नहीं। तो ये दोनों गद्दे में उठा कर रखने जा रही हूँ। मिर्ची जो मैंने काट के डाली थी धूप में, धूप तो लग चुकी है, अब ये उड़ ना जाए और कहीं फैल ना जाए, इसलिए इनको भी उठा लूँगी। और ये दक्ष को तो बहुत मज़ा आ रहा है आजकल, तो एक बुक से लेकर पढ़ा करता है, तो अच्छी बात है, इसको भी कुछ ना कुछ इस तरीके की चीज़ें देती रहती हूँ मैं। थोड़ी देर बाद मौसम का ये हाल है, गर्मी तो भाग ही गई, अच्छा हो गया था, खूब पानी बरसा यानी बारिश हुई, मौसम बहुत अच्छा हो गया था।
और ठंडक सी भी थोड़ी हो गई थी अच्छा भी लग रहा था। अभी भी हल्की फुल्की बूंदें हो रही है। मैं घर पर अकेली हूँ, हस्बैंड जी प्लॉट पे हैं। बोला था फ़ोन करके आ जाओ, लेकिन बोल रही थी कि बारिश थम जाएगी तब आएँगे। फिर काफ़ी लेट आए थे वो। तो ये कद्दू की सब्ज़ी बन गई है। बहुत थोड़ी बनी है और बहुत थोड़ी हम लोगों के लिए इनफ होती है, क्योंकि हम लोग बहुत कम चीज़ें मतलब खाते हैं, बहुत थोड़ी सब्ज़ी में हो जाता है। अब ये नहीं कहेंगे कि इतना कम क्यों खाते हैं, क्योंकि रोटी पराठा तो तीन पराठे खा लिए इनफ होते हैं, लेकिन सब्ज़ी बहुत कम लगती है हम लोगों को। ऐसा है, पता नहीं क्यों। और शादी से पहले ऐसा नहीं था, मैं बहुत खाती थी, पता नहीं क्यों सब्ज़ी मैंने इतनी कम कर दी है। इन, ये भी थोड़ा सा कम ही कम खाते हैं। खैर कभी कभी कोई चीज़ ऐसी होती है कि बहुत ज़्यादा बनानी पड़ती है, जो कि राइस से खानी पड़ती है। ऐसी छोटी जो हरी जो हरी सब्ज़ियाँ होती है वो थोड़ी बनाती हूँ मैं। बाकी का ये रात की क्लिप है और मैं दोपहर में खूब आराम की और मैंने अपने मन की मान ली और मैंने बहुत कुछ खो दिया जो मुझे कैप्चर करना था। तो सो गई थी जाकर मैं। फिर शाम को जब उठी तो इतना आलस था तो मैंने कुछ काम भी निपटाए थे अपने और कुछ कपड़े वगैरह मुझे ठीक ठाक करने थे तो मैंने ऑफ़ कैमरा किया, आप लोग के साथ शेयर नहीं किया। लेकिन बस वही है, मन की चला ली तो अब कुछ नहीं हो सकता है। तो अभी ये बर्तन है जो मैं धुल रही, धुल के चुकी हूँ रात के और इनको स्टैंड में लगा रही हूँ, इनसे भी कुछ बातें करती जा रही हूँ क्योंकि ये मेरे पास में ही खड़े हैं और ये इंतज़ार कर रहे हैं कि कब प्रियंका सारा काम निपटा कर आए। तो मैं बोल रही कि मैं अभी आ रही हूँ, निपटा लेती हूँ सारा काम, फिर आती हूँ। मैं वैसे एक बार छोड़ भी देती इनको कि रहने दो, मैं कल कर लूँगी ये बर्तन स्टैंड में लगाने का, लेकिन आज गर्मी होने लगी है और गर्मियों में ना छिपकलियाँ बहुत इधर उधर घूमती हैं तो बहुत डर रहता है मुझे। तो मैं इनको थोड़ी देर बाद धुलने के बाद स्टैंड में लगा ही देती हूँ, प्रॉपर ऑर्गेनाइज कर दूँगी। पूरा किचन क्लीन हो जाता है और स्लैब एकदम खाली और सिंक भी एकदम खाली और चमकती हुई दिखती है ना, तो सुबह उठ के एकदम जो सुकून मिलता है उसको तो मैं बता ही नहीं सकती हूँ। इतना अच्छा लगता है, घर साफ़ हो, किचन साफ़ हो, बहुत अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखा रही हूँ, जो मिर्ची है वो अच्छी खासी सूख गई है, तो इनको मैंने कल डाला था कट करके और आज भी थोड़ी देर डाला है। इनका पानी बिल्कुल मर गया है, मतलब सूख गई है एकदम। अब मैं इनका अचार डालूँगी। तो सबसे पहले मैंने आधा ये जो इसका चमचा है ना, बड़ा वाला चमचा है, इसमें आधा चमचा मैंने ऑयल लिया है सरसों का। इसको इतना गर्म करना है एकदम मतलब धुआँ देने लगे, पका लेना है। फिर इसको ठंडे ठंडा करने के लिए छोड़ देना है। बाकी का जो मसाला होता है जो इस जो अचार में डाला जाता है, इसमें राई, सौंफ, अजवाइन थोड़ी सी, थोड़ा सा हींग और नमक, ये सारी चीज़ें मिक्स करके बनाया जाता है जो भून के, वो सारा मैंने इसमें डाल दिया है। और मैं इतना डर गई थी कि मिर्ची मेरी इतनी लगी थी फेस पे कहीं कहीं पे, तो मैंने चम्मच का इस्तेमाल किया, हाथ से नहीं किया।
मसाला मिक्स करने के बाद मैंने ये तेल है जो ठंडा हो गया था वो डाल दिया है, इसको मिक्स कर देंगे। अब मैं रोज़ इसको अलट पलट देती हूँ ताकि बहुत अच्छे से ये सेट हो जाए, नहीं तो फिर क्या होगा कि आ, तेल नीचे बैठा रहेगा और ये ऊपर ऊपर सूखती रहेंगी। तो बीच बीच में मिलाती रहती हूँ मैं इनको। और आज मेरा जो ये अचार है बहुत अच्छे बन के तैयार है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और मतलब किसी भी खाने के साथ में अगर रख लो ना तो उसका स्वाद बढ़ा देता है, चटपटा सा थोड़ा सा मन हो जाता है। तो बस यही है आज के वीडियो में। उसके बाद हम लोग गए थे सोने, मच्छरदानी लगाने लगे हैं दोस्तों हम लोग, क्योंकि बहुत मच्छर कट करते हैं, काटते हैं, कट क्या करते हैं, क्या बोला करती हूँ मैं, बहुत सारे मच्छर काटते हैं और इनको कुछ ज़्यादा ही काटते हैं और ऑल आउट वगैरह लगाते हैं तो उससे ऐसा लगता फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तो मच्छरदानी इन्होंने डिसाइड किया आप लगाया करेंगे। अब ये सुकून से सोते हैं, मैं भी सुकून से सोती हूँ। और बच्चों को तो एक घर सा मिल जाता है, पता नहीं क्यों कैसा क्या, बहुत मज़ा आ रहा था आद्या को। तो ये वीडियो यहीं तक की, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching, bye bye, take care.